हेलो नमस्कार दोस्तों सोगाइज पब जी को बैंड हुए पांस दिन हो चुके हैं दो तारीक को ही पब जी जो है इंडिया में बैंड हो चुका था और अभी भी जो है पब जी चल रहा है जिनके फोन में पहले से ही डाउनलोड रे थे उनका पब जी अभी भी चल रहा है हा साथ साथ अगर PUBG Unban होगा या नहीं होगा यह सारी बाते मैं आपको इस वीडियों बताने वाला हूँ तो प्लीज इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा सो हे गाई इस इस सुब्वा मियर सो विटाउट वेस्टिंग टाइम लेट्स गेट स्टार्टट सो गाई दो सेप्टेμबर को ही गवर्मेंट ऑफ इंडिया ने PUBG PUBG पबजी लाइट और उसके साथ साथ 116 और वी अप्लिकेशन को बैन किया था और इन बैन के बाद यह सारे अप्लिकेशन को प्लेश्टोर से रिमूब कर दिया गया है PUBG को भी प्लेस्टोर से रियूब कर दिया गया है बट अभी भी पास दिनों के बाद आज 7 सेप्टेंबर है और 7 सेप्टेंबर को भी अभी भी PUBG जो है चल रहा है जिनके फोन में पहले से इंस्टॉल्ड है वो PUBG को खेल पार है बिना किसी दिखत के यहाँ पर PUBG लाइट नहीं चल पारा है उसका सर्वर डाउन हो गया है बट PUBG जो है अभी भी चल रहा है जब आप देख सकते हैं मैं PUBG अपन किया हुआ हूँ और यह PUBG चल रहा है बहुत अच्छे से मैं अभी आपको टाइम दिखा देता हूँ यहाँ पर अब देख सकते हैं 7.55 हो रहा है अभी टाइम और यह साथ सेप्टेमबर को है सुभा और यहाँ अभी तक PUBG में कोई दिक्कत नहीं हो रही यहाँ पर जो सारे सर्वर से वो काम कर रहे है बहुत यच्छे से लोग इन हो जा रहा है गेम भी फ्ल्यूट चल रहा है जैसे पहले चलता था कोई भी दिक्कत नहीं हो रही है तो सवाल आता है कि क्या जो है सर्वर बंद होगा या नहीं बंद होगा अभी तक तो यह सर्वर्स काम कर रहे हैं बट पता नहीं कब तक करेंगे क्योंकि PUBG वालों ने अभी गवर्णमेंट से बात करना शुरू कर दिया है और तैंसेंट वालों ने भी गवर्णमेंट अफ इंडिया से बात कर रहे हैं तो यह लोग चाह रहे है कि PUBG का जो कंटिन्यूटी है वो डिस्कनेक्ट ना हो इसलिए यह लोग अभी तक सर्वर्स को बंद नहीं किया है यह लोग जाना चाहते हैं कि किन कारणों से PUBG को बैन किया गया है तो यह दोनों कंपनिया PUBG कोरप्रेसर और टैंसेंट दोनों बात करने पे लगवी है और साथी साथ PUBG का एक पोस्ट आया है PUBG कोरप्रेशन खुद अपनी ID से प्लेश्टोर पे डाल रखा है और सुवर पर मैंने एक वीडियो भी बनाया था अगर आपने नहीं देखा दिन देख सकते हैं वैसे ही PUBG कोरप्रेशन ही खुद इंडिया में इस गेम को ला सकता है और दूसरा सवाल है कि अगर इंडिया नहीं चाहता दैन इंडिया के लिए इस पोस्ट में लिखा हुआ है और साथी साथ आपको बता दे कि चाइना में गेम फोर पीस के नाम से पपजी चलता है जो कि सिर्फ चाइना के लिए है तो ऐसा ही कुछ साइद हमारे देश के लिए भी इंडिया के लिए भी आजाए में भी इन फ्यूचर अभी तक तो कुछ कहने ही सकते है बठा यह लोग गवर्मेंट ऑफ इंडिया से बात कर रहे हैं और जैसे ही क्लियर हो जाता है यह लोग जरूर इसके सूचना जो है अपने ऑफीसियल हैंडल्स पर देंगे नेक्स सवाल है कि पब जी को तो बैन कर दिया गया है तो क्या हम खेले या नहीं खेले तो गाइस यह आपके चोईस पर इबेंट करता है आप खेल भी सकते हैं नहीं भी खेल सकते हैं क्योंकि अभी तक इसका सर्वर बंद नहीं हुआ है अगर गवर्मेंट ऑफ इंडिया नहीं मानी और इस बैन को मिल जाए या फिर इसी का जो है पब्जी को लाया जाए बापस में भी इन फ्यूचर क्या होता है इसके रिगार्डिंग मैं आपको पोस्ट और वीडियो के थुरू बता दूँगा सो गाइज मुझे कल मैसेज आया था कि पब्जी जो है अभी भी काम कर रहा है तो मैंने टेस्टिंग के लिए पब्जी को इंस्टॉल किया था और मैंने गेम भी खेले बहुत थी इजिली चल रहा है गेम कोई भी दिकत नहीं आ रही है तो देखते हैं कब तक सर्वर काम कर सब्सक्राइब करें और पब्जी किसे रिलेटेड अपडेट्स पाने के लिए अप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं बेल आइकन को जरूर प्रेस करें तभी आपको नोटिफिकेशन मिलेगी सो सी वाल गाइज इन मैं नेक्स्ट वीडियो तिल रहन है ग्रेट डे झाल थे, झाल प्रेस करें झाल प्रेस करें बेलेटेरो प्रेस करें तेर्म जरूर में आपको लिए आपको नेक्स्राइब करेंशन एपको जरूर वीडियो करें दिलेगी।